इन दिनों soyabin ki fasal खूब चर्चाओं में है। मेरे किसान भाई मुझे आए दिन ये मैसेज करके पूछ रहे हैं कि हम soyabin ki fasal में कब कब खाद डाल सकते हैं और कौन-कौन सा खाद डाल सकते हैं जिसके कारण हमारी सोयाबीन का उत्पादन बहुत अधिक बढ़ जाए। तो मेरे किसान भाइयों, आपके इसी सवाल का जवाब लेकर हम इस वीडियो में हाजिर हैं। अगर आपको हमारी जानकारी जरा भी पसंद आए तो इस चैनल को सब्सक्राइब करना और इस वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। तो किसान भाइयों, जैसा कि आप सब जानते हैं कि सोयाबीन एक तिलहनी फसल है, जिसके कारण ही हुई हम सोयाबीन के बुआई के दौरान किसी भी प्रकार के खाद का इस्तेमाल नहीं कर पाते हैं। और किसान भाइयों की सबसे बड़ी मजबूरी यही हो जाती है कि बाद में कब डालें खाद, जिसके कारण हमारी फसल खूब उत्पादन दे। तो हम आपको बताते हैं, वैसे तो लोग सोयाबीन के बुआई के 25 से 30 दिन के बाद ही पहली खाद का छिड़काव करते हैं, तो ऐसा ही आपको भी करना है। लेकिन अगर आप उन लोगों में से हैं जिन्होंने आपकी अपनी soyabin ki fasal में खरपतवार नाशी का इस्तेमाल किया है, जी हाँ, जब भी चारा अधिक मात्रा में उगाता है तो soyabin ki fasal में किसान भाई सबसे पहले यही काम करते हैं कि उसमें खरपतवार नाशी डालते हैं। अब उस छिड़काव के कारण होता ये है कि सोयाबीन के जो भी पौधे होते हैं उन पर भी खरपतवार नाशी का अधिक प्रभाव पड़ता है। अब जैसा कि आप जानते ही हैं, चारा तो नष्ट हो जाता है, साथ में ही हमारी सोयाबीन पर भी असर पड़ता है, जिससे कि उसकी ग्रोथ रुक जाती है। जी हाँ, ग्रोथ रुक जाने के बाद आपको ऐसा लगने लगता है कि जैसे सोयाबीन ने बढ़ना ही बंद कर दिया है, उसके पत्तियां भी पीली पड़ने लगती हैं, सिकुड़ने लगती हैं, या मेरे किसान भाई उन्हें देखकर घबराने लगते हैं। लेकिन घबराने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है किसान भाइयों, हम आपको बताएंगे कि आपको क्या करना है। आपको यूरिया डालना है। जी हाँ, यूरिया खाद आपके पौधों की ग्रोथ को एकदम तेज़ी से बढ़ाएगा, उनकी हाइट बढ़ेगी, उनकी हेल्थ बढ़ेगी, यानी कि ज़्यादा से ज़्यादा पत्तियां, ज़्यादा से ज़्यादा टहनियाँ आपके पौधे में दिखाई देने लगेगी। दरअसल किसान भाइयों, यूरिया में नाइट्रोजन की मात्रा बहुत ज़्यादा होती है। वैसे तो अगर आपने खरपतवार नाशी नहीं डाला है तो यूरिया की कोई आवश्यकता नहीं है, लेकिन अगर आपने खरपतवार नाशी डाला है और आपके पौधों पर भी उसका असर पड़ा है, आपके पौधों की ग्रोथ रुकी है, तो आपको यूरिया किसी भी हालत में डालना होगा, क्योंकि यूरिया में भारी मात्रा में नाइट्रोजन उपस्थित होता है और नाइट्रोजन आपके पौधे की ग्रोथ को बहुत तेज़ी से बढ़ाता है। वैसे तो आमतौर पर सोयाबीन की जो टहनियाँ होती हैं या फिर जड़ें होती हैं वो घुमावदार होती हैं, उनमें गड्ढे गड्ढे टाइप के होते हैं, एकदम ऐसे उठे हुए, जो कि नाइट्रोजन को ज़मीन से निकालने का कार्य करते हैं।
लेकिन पौधे कमज़ोर होने की वजह से ये प्रक्रिया नहीं हो पाती है। इसीलिए हमें यूरिया का इस्तेमाल करना है। अगर आप यूरिया सही समय पर डाल देते हैं तो आपके पौधे एकदम फले फूलेंगे, उन पर फूल ज़्यादा दिखेंगे, उनकी टहनियाँ ज़्यादा दिखेगी। और आप जैसा कि जानते हैं, जितना बड़ा पौधा होगा उतनी ही ज़्यादा उस पर पत्तियाँ होंगी और उस उतना ही ज़्यादा उस पर फल लगेगा। जैसा कि हमने आपको बता दिया है कि यूरिया आपको डालना है, लेकिन कितनी मात्रा में डालना है वो भी सुन लीजिए। आपको प्रति एकड़ यूरिया का इस्तेमाल 25 से 30 किलो के बीच करना है। जी हाँ, इससे ज़्यादा भी नहीं और इससे कम भी नहीं। इससे ज़्यादा हो गया तो आपके पौधे की हाइट ज़्यादा ही बढ़ जाएगी और हवा ज़रा भी चल गई तो आपके पौधे टेढ़े मेढ़े हो सकते हैं। इसलिए हम आपको बता दें कि 25 से 30 किलो के मध्य ही आप यूरिया का छिड़काव अपनी खेती में करें। तो ये थी आज की हमारी जानकारी किसान भाइयों। अगर आपको हमारा ये वीडियो ज़रा भी पसंद आया है तो इसको लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।